कैसे Hyderabad की महिला ने टीवी एंकर से शादी करने के लिए उसका पीछा किया और उसका अपहरण कर लिया। पुलिस ने कहा कि व्यवसायी महिला ने उस पर नजर रखने के लिए उसकी कार पर एक ट्रैकिंग डिवाइस का इस्तेमाल किया और इस काम को अंजाम देने के लिए अपहरणकर्ताओं को काम पर रखा। Hyderabad स्थित एक वीडियो जॉकी का एक व्यवसायी महिला ने अपहरण कर लिया था, जो एक वैवाहिक वेबसाइट पर अपनी तस्वीर का उपयोग करते हुए एक बहुरूपिये के सामने आने के बाद उससे शादी करने के लिए दृढ़ थी। पुलिस ने कहा कि महिला ने उस पर नजर रखने के लिए उसकी कार पर एक ट्रैकिंग डिवाइस का इस्तेमाल किया और इस काम को अंजाम देने के लिए अपहरणकर्ताओं को काम पर रखा। वीडियो जॉकी द्वारा शिकायत दर्ज कराने के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया। इकतीस वर्षीय महिला एक डिजिटल मार्केटिंग व्यवसाय चलाती थी, जबकि पुरुष एक संगीत चैनल में एंकर के रूप में काम करता था। दो साल पहले उसे Bharat matrimony पर एक प्रोफाइल दिखी जिसमें वीजे की तस्वीरों का इस्तेमाल किया गया और उसके साथ चैट करना शुरू कर दिया। जब उसे एहसास हुआ कि यह वास्तविक खाता नहीं है, तो वह एक इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप के माध्यम से अलग से वीजे के पास पहुंची। पुलिस ने कहा कि उसने उसे बताया कि यह एक फर्जी अकाउंट था जिसे किसी ने उसकी तस्वीर का उपयोग करके बनाया था और उसने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। हालांकि लड़की ने उसे संदेश भेजना जारी रखा, जिसके कारण उसने उसका नंबर ब्लॉक कर दिया। यह गाथा उसका अंत कर सकती थी, लेकिन महिला ने वीडियो जॉकी से शादी करने की ठान ली थी। पुलिस ने कहा, यह विश्वास करते हुए कि वह इसे सुलझा सकती है, उसने उसका अपहरण करने की योजना बनाई और इस काम के लिए चार लोगों को काम पर रखा। उन्होंने उनकी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए उनकी कार में एक एयरटैग भी लगाया। वीजे का 11 फरवरी को अपहरण कर लिया गया था। उन्होंने उसकी पिटाई की और उसे महिला के कार्यालय में ले गए। पुलिस ने कहा कि उसने उसे तभी जाने दिया जब वह उसकी कॉल का जवाब देने के लिए तैयार हो गया। मुक्त होने के बाद वह सीधे उप्पल पुलिस स्टेशन गया। उन्होंने उप्पल पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई और धारा तीन सौ तिरसठ अपहरण, 341 गलत तरीके से रोकना, 342 गलत तरीके से कारावास और भारतीय दंड संहिता आईपीसी की संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया। जांच के दौरान पुलिस ने आरोपी महिला को उन चार लोगों के साथ गिरफ्तार कर लिया जिन्हें उसने अपहरण को अंजाम देने के लिए नियुक्त किया था।